हेलो, वेलकम बेक टो बालोजी क्लास, प्रिवेस लेक्चर निंदेर अपड़े वाद करियती, खेती वाडी मा बायो टेखनोलोजी नो उप्योगने तेमा अपड़े एक चर्चा करियती, आरेने इंटर फियरंस, उके लगे आरेने अंतक्षेप पाण, आपरे करिया वीशे, ऊके, राइट, होँई आधना लेक्चर निंदेर अपड़े वाद करवानी शे, आउश्य धीयक शेत्री, बायो टेक्णोलोजी नो उप्योग, अने एन अंतर गेद आपड़े आधना लेक्चर निंदेर चर्चा करिशू, बायो टेक्नोलोजी नो उप्योग द्वारा आणव इंसुलिन तयार कराये छे खड़के आप सवने ख्याल छे के डाइबिटीज जे रोग छे तेनी अंदर खास करीने एवा दर्दियों के जहना सरीर मा आ इंसुलिन निर्माण थतो नथी तो एवा दर्दिने बहार्थी इंजेक्शन द्वारा इंसुलिन आपाम आवे से तो आज जे इंसुलिन ए फार्माशुटिकल कंपनी निर्म के वरिती तियार करों मा आवे से बायो टेक्नोलोजी ना उप्यक द्वारा के नो भ्यास आधना लेक्चर मा करवानों से तमें जो शको शो पिक्चर नी इंदर के लीली कंपनी के जहने आ रिते फार्मुलेशन तयार केरियों से हिमुलिन नाम थी रजिस्टर एक ब्रांड नेम तो आचे मार्केट नी इंदर अत्यार अवेलबल हिमुलिन के जे डियाबिटीज रोग नी अंदर बाहर थी इंजेक्टेबल अप्रिप्रेशन से राट वात करी तेम के बायो टेक्निलिजी नो जेके पन उप्योग से ए विशालक श तो हुए शे तो एमानू एक ख्षेत्र एटले के मेडिशनल प्राक्टिस अवश्यदीय ख्षेत्रे आज जेरी कोमिनेन टेक्नालोजिय शे तेनो उप्योग बोड़ी मात्रामा थायरे हियो शे चत्ता पाण कणिवखत एवी जी प्रिप्रेशन बनती होई शे के जेनले अने थोडिक एडवर्स इफेक्टो जेना पड़े आड़े सरो कही है शे ते प्रमाने आवती होई शे तेम छता पाण आशधीयक शेत्रे खुबज ओछा आवाकाईक सफ़ल व्यावसाईक प्रयोजन थाया शे अने एमनों जे दर हवे धिमे धिमे ए वत्तो जाये शे अने जनरली आवी जे आउशधीयक शेत्रा शे ए आउशधीयक शेत्रा नी अंदर खास करेने जे कईया निर्मान करवान हो शे लेके जे प्राडक्ट निर्मान करवानी शे सजीव माटे तो ए मेजोरिटी तो प्रा प्रोडक्षन मा लिस्टबंस आवी चुक्यू होए शे तो हवे एवा प्रोटेने निर्माड थता न थी तो एवा प्रोटेने आपड़े बाहार थी दाखल करवा पड़े शे तो सजिव सरे निंदर जे प्रोटेन निर्माड थाए शे ते जनरली आनुवन्शिक तानी द्रे वाद करी तेम मेसंजर आरेने स्वरूप्टेनों प्रत्यांकन था याने एननों भाषनतरनी क्रिया थी कंप्लीट प्रोटेनों निर्माण करावे शे तो आवा जे जनीन शे ए जनीन ने जो पड़े ओल्खी लेए फर एक्जेंपल आपड़े आधना लेक्चर मा बाद अनावतु जेके पण जनीन शे आपना सरीर मा जो ए ओल्खाय जाय जो के ओल्रडी वे ओल्खाय चुकियू छे तो ए ओल्खाय लू जे जनीन शे तेने आपड़े कोई अन्य प्राणी ना सरीर मा इंट्रूस करावे तो अवियसली एना सर्जियू सरीर नियेंदर आव समझे तो नानियवी कोई एक PDF होई के जनी इंदर का एक माहिती आपीली चे जो ए माहिती ने तमें जारोक्स मसीन इंदर इंट्रूस करावो तो जारोक्स मसीन मां ए माहिती नी PDF तो के ए अपने व्यवस्तित पेजना सरूप मां मरती थाई जया शे तो आवीच कहां कि यह बाय टेकनोलोजी नी वाद छे कि जनी इंदर कोई पन जे जनी न चे कि जमाथी आपड़े प्रोड़क्ट मेलवी चे जो व्यवस्तित प्रिंसिपल चे व्यस्तिसम जो कि कोई एवी प्रोड़क्ट चे जे आपड़े मेलवी चे तो तेना माटे जोबदार जे जनी न चे ए जनिनने जो आपड़े अन्यकोई प्राणी ना सजीव सरीर मा दाखल करावीद दिये रिकोमिनन डियने टेक्नोलोजी द्वारा, तोवे ए प्राणी मा आजे जरोरी जे प्राटिन शे त्यानू निर्मण थवा लागशे, तोवे ए प्राटिने आपड़े त्यांसी कलेक्ट करी लेशोंने एनी प्रिप्रेशन त्यार सही जेशे, बस सामन्य सिद्धा अन्त शे, तो अहियां पार आउश्य धिया जे जनिन उत्पादन शे, ए बायो टेक्नोलोजी न इंदर एक शेत्र शे के जनिन दर आ टेक्नोलोजी वधारे मात्रामा उप्योगी शे, तो सवथी मोटी अने सरण प्रकानी जनिनीक तक्निकी ए मेडिकल ना जे जनिन शे एनी निपजो एनू उत्पादन करू, भात करी तेम कानके प्रोटीन माते जौबदार छे कोण तो के आवा कोई नाना टुकडा जे डिनेन आ आपड़े खई शे कि आनेन आपड़े जनिन कही ए छे, तो आवा जे जनिन ए निपजो मोटे भागे प्रोटीन छे, अने जारे या जनिन अभीवेक्त था था त्यारे ते प्रोटीन वे सिधू निर्वान करे छे, तो जे टेक्नोलोजी है या उप्योग मा आवा नी छे, तेनो साम्माने सिध्धानत जोई है, तो कोई पन जे जनिन अचे, मोटे भागे तो मानव जनिन, आवा जनिनने बीजा कोई सजीव मा मोटे भागे सुक्ष्मा जीव, लाइक सुकोश केंदरी सजी़ तो आपने मोटे भागे इश्ट, तो जी तो आवा जे सुक्ष्मा सेजीव, यह मां थी अनु निस्करशन करी लेशू और जे अपड़े डाउन्स्ट्रिमिंग जे प्रोसेस चे अनु प्रवाईज संसाधन पत्दो थी अनु उप्योक करी अने नुग पिरिफिकेशन करीशू अने रें प्रिप्रेशन तियर करीशू इतले एक सिद्धान तशे सामनिय के जे जनिननु उत्पादन आपड़े जोईये छे ते जनिनने री कॉमिनन डियेने टेक्नोलोजी द्वारा अन्ये सजिय सरीर्मा दाखल करी देशु अन्ये त्या एनी अभिवेक्ती थशे अन्ये अभिवेक्ती थशे तो निर्मान थतू जे प्रोटेन से जे नीपज जे से एन्ये अपने मेड़े लिशु तो जन्रली आजे टेक्नोलोजी से तेनी इंदर जे री कॉमिनन डियेने टेक्नोलोजी ना जे तबक आपड़े भणी चुकिया से त्यानो जे यह उप्योग चे तो आवी काईक मेडिकल अख्षेत्र उप्योगी थोड़ीक निपजो एन्या चाट से राइट कि जे ने आपड़े मतलोग कि जे जनीन से एक्वाणीन देर आपड़े दाखल करिये शे ने ये प्रोड़क्ट से आमाथी मेलविये शे तेलेनो सोस अने प्रोड़क्ट क कोनी सार्वार मों उप्योगी थे बाबत यहां नांदेली थे इंसुलीन तो के इक ओलाजे बेक्टरिया थे तेने इंदर आपड़े मानव जनीन इंटर्डूस करावी थे ने ए सोर्स माथ ही डाइबिटीज नी सार्वार माटेनों इंसुलीन मेलवी शेकाया थे तेर इंटर फेरोंस इंटर लुकिन्स अब धी प्रेपरेशन से जी मेडिकल अक्षे त्रे हाल माँ अवेलेबल से के हिपटाइटीस बी त्यार बाद कॉरिया नी गॉर्नेर टॉपिन जे सेक्शुल गॉर्नेर हॉर्मोंस अप्टा कहिए थे त्यार बाद ब्लूड ग्रोटिं फेक्टर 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 नंबर 8 और फेक्टर नंबर 9 हेमोफिलिया जे डिजीज त्यानी सारवर माटे तो बधी कहें क्यों प्रेप्रेशन से लाग एंटी थ्रॉंबिन 3 कैसी टॉनी प्लेटलेट डीराइग ग्रोथ फेक्टर तो मार्केट मां अवेलेबल अब धी प्रेप्रेशन के जे मेडिकल अग्षेत्र आमनों उप्योग थतो होई से पन आ प्रेप्रेशन आपड़े तैयार करी इसे आवी रीकॉमिननट डीने टेक्नोलोजी ना उप्योग थकी ओके अन्ने आधना लेक्चेर मा आपड़े वाद करवानी से इन्शुलिन के रीकॉम तो समझी हवे ये बाया टेक्नोलोजी द्वारा इन्शुलिन उत्पादन ते पहला अपड़े इन्शुलिन नी थोड़ीक प्रास्मिक माहेती मेड़वी लेए के इन्शुलिन आपने ख्याल शे प्रकारे प्यप्टाड अंतरस्त्राव शे और आज जे अंतरस्त्राव ये नू पाचन करे शे ने ग्लुकोजनी मात्रा रुदीर मा ए घटाडे शे तो मनुष्यमा शरकराना चया पचाई एनू नियंत्रन करे शे आयनो उप्योग शे हाइपोग्लैसेमिया जे परिस्तिती शे तेना माटे जहाबदार शे कानके इंशुलिन जो वद्धू मात्र अमाँ ग्लुकोजनी लेवल डाउन थाई जे शे लाके 40-50 मिलीग्राम पर डेसिलीटर तो हाइपोग्लैसेमिया कंडिशन आवी जे अने डायबीटीज तो के जेके पन इंशुलिन डिपेंडन डायबीटीज मेलिटस टैप वन प्रकर केवाई कानके इंशुलिन आधारी तो एनी सारवार मां आजे इंशुलिन प्याप्टाड अंतस्त्राव ये उपयोगी बने छे तो एंशुलिन नों स्त्राव ए मानो सरीणींदर स्वाधोपिन्दर आवेला जे लेंगर आंसना कोश्पुन्जो आनाम आपन आपने जानितू छे तो ए लेंगर आंसना तो आज जे बीटा जे कोश पुंजो छे तेमा थी इंशुलीन एनो श्राव थतो होई छे आ नेचरल छे तो मानव इंशुलीन एनो बंधारण नी वाद करिये तो एनी पासे टोटल 51 एमिनो ऐसीड छे एनी पासे 21 एमिनो ऐसीड मा आज जे इंशुलीन एनी पासे 30 aminoosit छे, नश्यार्य ysrय बंने जे सरूंखला छे, सरूंखला A. 21 aminoecit containing अन्ने शरूंखला B. 32 aminoecit containing आप बंने जोंट थायए छे, feder Trusteesится dusate bond द्वारा, जो, Sulfur containing छे, याद राखानों होछितके बंने स्रूंखला Dis על Fed बंध वड़े, एक वज शाथ जोड़ाई जशे अने मैच्चूर एक इंसूलिन ज़े पोली पेप्टड अंतस्राव छे तेनो निर्माण आपड़ा सजीर सरीन नी अंदर अक्रियावीती थाई छे तो अब आब ज़ती सामन्य नेच्रली एक इंसूलिन नी तेमे बाजूमा अक्रिती जोई शको छो इंसूलिन हिमन इंसूलिन के जयनी इंदर आप बन्ने श्रूंखला चैन ए अने चैन बी बन्ने ना कलर पाण डिफरांच छे तो जे चैन ए श्रूंखला ये जो वच्चे वच्चे आवा डाय सलफ़ार जे बन्ने श्रूंखला जोडाई ली छे तो अपने वाद करीते हैं कि इंसूलिन नो जे उप्योग छे तो डायबिटीज नी सारवर माते हैं तो पुख्टव एक्ति निंद जे डायबिटीज थाये छे तो ए डायबिटीज ना नी इंत्रण माटे एक निस्ची समय ताइम इंटरवल प्रमाणे सजी सरी निंदर आज इंसूलिन ए लेवात होई छे इंजेक्टेबल तो पहलाना समय माँ जे मधू प्रमेना जे दरदियो छे तेना माटे उप्योग मा लेवातु जे इंसूलिन छे एक आतो प्राणियों माथी मिलवात होई तो तेना अपड़े नाम आपीश्यू बोवाईन इंसूलिन अने बुन्ड पोर्साइन इंसूलिन तो आवाज जे प्राणियों छे तेमाथी मिलवातु होटो ने त्यार बाद ए मनुष्यना सजी सरीर माँ दाखल करातो होतो प्राणियों माथी प्राप्त थतो जे इंसूलिन अती एन निंद थोड़ी तकलिफ हती आपने ख्याल छे नोड़ावड के चलो ए इंसूलिन नो जे बंदारन छे ए मेजोरीटितो समान छे प्राणियों माथी जे मलतु होतो इंसूलिन बोवन इंसूलिन एनु केमिकल कमपोजीशन ए मानव जे इंसूलिन छे इना राषाणिक बंदारन नी सापेक्ष मांत थोड़क डिफोरंट अतू अन्य जारे या थोड़क डिफोरंट छे त्यारे ए मनूस्यना सजीव सरीर ने Aber ना थां । ए तोले ए प्राणियों मांत ती मिलतू ए उमुग डर्दियों मां आती हती तो याद रहखानूँद छे प्राणियों माथी मलतौ बोवान इन्सुलिन अन्य भूंड एटले के पोर्षान इन्सुलिन अवं । जे प्राणिये चे तेने मारी नाखिय अन्य तेना जे श्वादू पिंडस जे तेमाथी बहार कार्थवामा आओतू हतू अने प्राणियों माथी प्राप्ता थतो जे इंशुलिन एना द्वारा घणिवार दर्दियोंने एलर्जी अथवा आजे इंशुलिन ए मानव सरीर माटे ए परजात प्रोटीन तरीके पन कारिया करतो होतो तो एना प्रति पन सज्यू सरीर ए प्रतिक रिया आपे चे तो एलर्जी अने अभी केंग प्रतिक रिया ए सजी सरीर्मा थवा लागती है ती एनू रिजन होतो के बोवान इंशुलिन ए मानव जे इंशुलिन छे एनू जे केमिकल कमपोजीशन छे एनू जे एमिनो एसे नू बंदारन छे तेना थी थोड़क डिफरांट हतो आब आब थोड़ीक याद राख जो अने सप्रतम फ्रेडरिक सेंगर नामना जे साइन्टिस्ट आएक नाम याद राखोनू छे सेंगर नू तो आजे सेंगर छे तेने सप्रतम आजे इंशुलिन छे नू केमिकल कमपोजीशन याद राख जो के ए पहला हम्मेशा पोताना प्रो यलके पोताना अ परीपक्वा जे स्थिती ओया छे तेमा रेतो ओय छे तो मनुष्या सही जेके पान स्तन दारी हो छे एनी इंदर जे इंशुलिन निर्माण थाये छे नैचरली, पुद्रती रितिजे सजी सरीर्मा निर्माण थवानू छे तेनी वाद छे तो ए समय देर्माने पोते प्रो अंतरस्त्राव तरीके होई छे अन ए तरीके ए पोते हम्मेश पोतेनों संसलेशन थशे अन एनी अंदर एप्रोक्सी ओगनिस्ती सम्थिंग वधारे एमिनो ऐसीड धरावती हजी एक नानी एक स्रूंखला होई छे अन एने केवाई छे C-Peptide अन नाम खाली याद राग जो एक एमिनो ऐसीड नी खेचाईली एक वधारानी स्रूंखला होई छे अन एने केवाई छे C-Peptide मतर नाम याद राखाणों छे C-Peptide के जे अपरीपकवा इन्शूलिन नी अन्दर एक वधाराना एमिनो ऐसीड साथे आविली एक स्रूंखला होई छे कि जारे भाशांतर नी क्रिया कंप्लीट सही जाये छे सुकोष्केंद्रे नी इन्दर त्यारे पोस्ट ट्रांसलेशन फेरफार सता होई छे एटले के भाशांतर पच्छे ना इतले के पश्वा भाशांतर ये फेरफार साये अन ए दर्म्यान आजे प्रोउंशूलिन निर् सुकोष्केंद्रे सजी मां कोष्केंद्रे नी इन्दर क्रिया विद्धी थाशे और येने के वाशे पोस्ट ट्रांसलेशन फेरफार येटले के चैंजीज अनो आपड़े अभ्यास चेप्टर नम्बर सिक्स नी इन्दर करवाना थी येटले वो चिंता करताने तेर खाली नामनों लेक करोशो पश्व भाशान तरिया क्रिया विद्धी अथवा फेरफार द्वारा आजे प्रो इन्दर कारिया थाशे अने हवे आ स्वधारानो खेंचा एलो जे सी पेप्टाड भाग शे एने इजे क्रिया विद्धी शे त्याना द्वारा इने दूर करी नाखोम आव शे एटले हवे आजे सी पेप्टाड ये परिपक्व इन्शुलीन मा नथी आ बाबत खास नौंद लेजो सी पेप्टाड जे होई चे ते परिपक्व इन्शुलीन मा आ हाजर नहीं होई और परिपक्व स्थिती मा सी पेप्टाड हाजर चे परन्तु परिपक्व स्थ आजिति मा आज प्याप्टाड आजार नथि, कणके सजीर सरीर माई एक रिया विधी थाएशे, अन एक रिया विधी थकी आटलो जे भाग छे एद दूर कराय दिवाएशे। एटले सी प्याफ्टाड परीपक्वा इन्शूलिन मा होतो नथी, सी प्याफ्टाडे इन्शूलिन नी परीपक्वा ता दर्में दूर थाई जाये शे, बन्ने बाबत द्यानमा लेजो, काने हवे री कोमिनन डिने टेक्नोलोजी नो उप्योक करी अने इन्शूलिन नू जे उत्पादान जे त्यानो मुख्यan पडकार ए, कै आजि इन्शूलिन से त्याने एपक्व स्णूरूप माह एकत्रित करवानू छे। कान के आजिये क्रिया विदी अचे ए, जीवन त्या माहित सिरीर माह थती क्रिया विदी चे। परन्तु हवे आपने या क्रिया विद्धी आर्टिफीशली तियार करावानी छे तो एसे आखी री कॉमिनेट डीने टेकनोलोजी तो एनी इंदर हवे या जे सी प्याप्टाइड जे ख्याचालो एक वदारनो भाग छे तेने पन दूर करो पड़े छे तो ए जे इंसुलीन तियार करती जे के पन कंपनीज वोई छे तेनी माटे पड़का रूप छे अथवा जे एना माटे ना रिसर्चर संशोदको छे एना माटे एक मोटो एक पड़कार हतो कि भई नेचरली जे इंसुलीन तेयार थाये छे तेवुज आपड़े आठीफिशल इंसुलीन जारे तेयार करीशू त्यारे एमनी समक्षिक प्रश्ण आवीन उबोरे छे क्या वधारे ख्याचायलो जे भाग छे जे सी प्याप्टाड छे तमे आकरुतीमा जो शेको छो उपर जे आपड़े आप्यू छे ते संपोण अखोईग इंसुलीन छे एनी स्रूंखला A, स्रूंखला B, जैनी इंदर 30 एमिनोएसीड छे त्यार बाद स्रूंखला A, C तो आखी जे वाद छे ए प्रो इंसुलीन वाद छे अन्य जारे एन्वो मेचुरेश नी प्रक्रिया थशे परिपक्वा नी प्रक्रिया थशे त्यारे अजे वधारा नो जे C-Peptid भाग छे इस सी प्याप्टाड भाग ए दूर थाई जे शे अने त्यार बाद ए स्रूंखला अने जे बी स्रूंखला चे ए बन्ने डाय सल्फाइड बांड वड़े जोडाए अने वियवस्ती देग परीपकवा इंसुलिन्यों निर्माण करी देशे तो वे थोड़ाक स्टेप जोई लिए कि हुमन इंसुलिन नी क्रिया विधी मा कया कया स्टेप आवाना शे कानके स्टेप आवाए कॉमन छे री कोमेने डी अने जे टेकनोलोजी से त्याना स्टेप छे जनी अंधर सामनी रित्य जोहीए तो पहला तो आपड़े स्रूर्स एक याती लावाना शे तो तो हिउंन इंसुलिन तयार करु हे तो स्रूर्स ए मानव कोश्डोवाना शे इ मानव कोश्यो जे डे िम जनी अनी इंदर जे जनीन छे जे इंशुलीन तेयार करे चे स्रूंखला A, स्रूंखला B तो जे प्रोसीजर हती DNA आइसोलेशन त्यार बाद जे ने ओडखवानू छे इलेक्ट्रोफोरेसीस, रिस्ट्रिक्षन एंडो निकलेज उससे चकनो उप्यक करवानू ये के वाहक प्लाजमीड छे त्याने कतमुकवानी त्यारवाद जे अपड़ो जिन इंट्रस्ट छे, अपड़ो जNews Martinez झे जे इन्शुलीन त्यार करवा जे रियो छे त्यानी पर कटमुकी त्यारवाद DNA आने लिगेस द्वारा एने जोइंट करेवे आने पुन्हा समय जीत आखों आनू तेयार करवो तो बद्धीज प्रसीजर जब टेक्नोलोजी माँ छे यह फोलो था चेकानके एनीज आप्लिकेशन चे तो 1983 मा एली लीली नामनी एक अमेरिकन कम्पनी आक अमेरिकन कम्पनी अनूरू भती तो नाम याद राखोंणू छे 1983 एली लीली कम्पनी श्रूंखला ए श्रूंखला बी जे तैयार करी ते जे मानव इंशूलिन छे त्याने अनूरुपती तो हवे तबकानी वाद करी तो मानव जे कोशो हो छे त्यानू जे डीने शे तेमाथी पोली पेप्ट जे डीने उपर जे जनीन छे डीने खंड छे तेने ओलखियाने तेने अलगी कुरूत करवा मावे छे प्यालू स्टेप तो मानव कोश्चो माथी पोली पेप्टाड ए श्रूंखला अने पोली पेप्टाड बी जे श्रूंखला छे तेमना माटे नी जे डीने श्रूंखला आपड़े अल्गीकृत करवानी छे अने कोई एक श्रूंखला माटे यह श्रूंखला A, यह ना माटे आपड़े जो यहां आकृती माँ दर्शेवु छे कि जेके पॉलीप्यप्टाडे जे श्रूंखला छे यह ना माटे थे यह अने केविरी ते आपड़े रीकृमिनेंट डियने तैयर करिये शे ती त्यार वाद जे कहीं अल्गीकृत करे ली जे श्रूंखला छे तेमने योग्य प्रकार नो जे वाहाग छे अहीं आपड़े जो वाहाग पस्सन केरो छे बी गैलेक्टोसाइडेस जनीन धरावतो तो ओवियसली आपड़े यह वाद करी शुकोनी इनसर्शनल इनक्टिवेशन निवेशी निस्क्रिय करनी क्रिया विधीज रैट अने एनी साथे एक जो जे वाहाग छे एपोत्ते एक एंटिबाटिक रेजिस्टंस साइट मन लेना वेशे कोनी माटे स्क्रिनिंग टेस्ट माटे तो योग्यों प्रकार आपड़े वहाग यह तैयार करो छे प्लास्मीड शे के जनी पासे बीटा गेलेक्टोसाइडेस जनीन पर छे और एंटिबाटिक रेजिस्टंस जीन पर तो आनोप्यों करियाने आपड़े कट मुखियाने आपड़े जे जिन ओफ इंट्रेस्ट एटले के इंशुलीन जी ए तो यह आपड़े सब्मीट करिये शे वियावस्ती जेके कटिंग मुखवानू चे कटिंग लगायवा बाद यह आपड़े इंटर्डिूस करावी यह प्रकार ना आरे डियने त्यार करों मा आएवया आप बीजूस्टे अब यह प्रकार ना डियने कोणी माटे एक स्रूंखला ए माटे अने एक स्रूंखला बी माटे जेमानू एक आरे डियने स्रूंखला ए अने जारे बीजूरी कोमिनेंट डियने स्रूंखला बी एना म अनुछे अन्हवे या जे री कोमिनेंट डीने जे बनी गया चे श्रूंखला A माटे ने श्रूंखला B माटे एमने अपड़े ये जुमान जे कोश अहीं आपड़े इकोला ब्यक्टर नी वाद चे तो इकोला ब्यक्टरी माँ आपड़े इंट्रिद्यूस करवी शू दाखल करवी देशू अन्हवे अब बन्ने जे कोशो चे तेमा अलग-अलग उत्पादन करावे लिजे श्रूंखला े मानो के इकोला ब्यक्टर रया छे एमा आपड़े स्रूंखला ओत्पादित करे शो तो बीजा समर्धन माद्यमा अपड़े ये निर्मान करावे लिछे तों बन्नसेने अपड़े आइसोलेट करे ली शू अन्होँखला एंपiße स्रूंखला और बाहार अलगीग्रूत करी अने एमने अपड़े डाय सल्फाड बंद वड़े एक बिजाने जोड़ी देशो तो ए तयार से चे मानव इंशुलीन के जमनी पासे श्रूंखला A अने श्रूंखला B चे तो आवी रित्ते काईक आज जे एले-लेली कंपनी चे त्याने रीकोमिनेंट डियने टेक्नोलोजी द्वारा हिमन इंशुलीन के जैने नाम आपड़े जैनों हिमुलीन आईनों रेजिस्टर नाम चे तो ए तैयार करिऊंचे तो जेके बड़ो तबक का छे एने अपड़े व्यवस्ति देखा आकरूतीना चाट द्वारा समझी लिए तो वाद करी ते प्रमाणे के जे पॉल पर एक्जम्पाल आजे इकोला बेक्टारियों प्लाजमीड चे के जैनी पासे बीटा गेलेक्टोसाइडे जनीन और अने अन्टिबाटिक रेजिस्टन्स जीन अब बनने चे तो आपड़े पसंद करी शू प्लाजमीड ने अने त्यार बाद एने पर कर्ट लगावी अने स्रूंखला A माटे नू आपड़े इंट्रूड्यूस करी शू अने बीजा प्लाजमीड माँ आपड़े स्रूंखला B एना माटे इंट्रूड्यूस करी देशू तो अवे ए त्यार साइज जेशे री कोमिनेंट डी अने ए स्रूंखला माटे अने री कोमिनेंट डी अने ब बीटा गेलेक्टो साइड इसी तो लेके इंशूलिन ए फ्यूजन प्रोटेन तो हवे ए पोती अभीवेक्ते पाम शे अन जारे अभीवेक्ते पाम शेकले एन इंदरे निर्मान करवा लाग शे स्रूंखला A माटेना बेक्टरियामा स्रूंखला A मल शे अने B स्रूंखला माटेना बेक्टरियान सवर्दन माध्यमा बी स्रूंखला मल शे तापड़ेने अलगीकरूत करीले शूँ स्रूंखला A अने स्रूंखला B अवे याजे बन्य जे श्रूंखला छे जो जोई शको तमे श्रूंखला A अने श्रूंखला B एनने आपड़े अवे डाय सल्फार जे बॉंड शे एनना द्वारा जोड़ी अने वे वियवस्ति देख सक्रिय इंसुलिन, परिपक्व इंसुलिन, एक्टेव इंसुलिन के तयार करी शके अने ये अवी प्रिप्रेशन आवा जे वायल छे काचना वायल एनी इंदर आपी अने त्यारवाद इनी सप्लाई थे शके मार्केट नी इंदर तो आ वाद थे human insulin के जे recombinant DNA technology द्वारा तैयार करावाई जए अने तैयार करियू होतू सवक्रथम 1983 मा एली लिली अमिरीकन कम्पनी ना मैं पूँशे human lean ओके? राइट तो हवे मलिये फरी पासा next lecture नी इंदर एक अगे तेना topic साथे जेनू नाम से जीन थेरा भी जनिन थेरा भी अने homework आप सवे लखी अने सब्मिट करावानू से वर्क सीट जेके टॉपिक चाला से ते प्रमाण आपड़े सौल करवानी से अने अहीं एक प्रश्ण आपनी व्येचारिक शक्ति माटे आपो से कि इंशुल्लिन और आपड़े शाव माटे इंजेक्षन द्वाराद लईए शिये अने आपड़े शाव माटे ओरली लई सक्ता नथी मलगे मूख वाटे आपड़े इंशुलिन शाव माटे लई सक्ता नथी हैना योग्य कारणों अबसो वे बनाशी है